R D Sharma solution class twelfth chapter ten है ये, differentiability M C Q multiple choice questions देख रहे हैं। यहां पर है एफ एक्स आपको ये दिया हुआ है। अब इन चार ऑप्शंस में से क्या है ये आपको बता देता हूं मैं। पहले जो भी इसको खुद करना चाहते हैं उनके लिए रेफरेंस आंसर है। फंक्शन डिसकॉन्टिन्यूअस है। uh, जो इसका लॉजिक समझना चाहते हैं उनके लिए बताना चाहता हूं कि पहले आप यहां पर ज़रा एफ जीरो रख के देख लीजिए, मतलब x में जीरो रखिए, देखिए क्या मिलता है। अगर जीरो रखेंगे तो यहाँ क्या आएगा जी, ये जीरो, ये एक्स स्क्वायर जीरो हो जाएगा। ये कितना होगा, zero square by one plus zero square, यानी कि zero zero by one plus zero, zero by one plus zero होता है आपका जीरो बाय वन यानी कि जीरो। तो ये सारे के सारे जीरो जीरो बन रहे हैं जी, कहाँ तक, इनफाइनाइट तक। ओके, तो एफ जीरो बना जीरो। अगर limit x tends to zero f x, यही तो होता है, अगर कॉन्टिन्यूटी चेक करनी है तो लिमिट x tends to जिस पे भी ये कहा गया है एफ एक्स, यदि इस फंक्शन की वैल्यू इसी जिसमें चेक करने कहा गया है इसके बराबर अगर आ जाती है तो आप आराम से कह सकते हैं कि ये कॉन्टिन्यूअस है। तो अब हम जब लिमिट निकालेंगे तो ये जीरो के बराबर आनी चाहिए, नहीं तो आप नहीं तो आप कह देंगे डिसकॉन्टिन्यूअस है। तो उसका तरीका कैसे है, देखिए ये फंक्शन क्या है आपका, पहले इसको लिख लेते हैं। ये एक्स स्क्वायर है, मैं एक्स स्क्वायर सबसे कॉमन ले रहा हूं, देखिए ये कॉमन ले रहा हूं जी, तो क्या बना वन, यहां बना one by one plus x square, यहां बना आपका one by one plus x square का होल स्क्वायर। ऐसे चलता गया ये और इनफाइनाइट तक जा रहा है, ध्यान रखिएगा। अब इसमें हम लगा देते हैं limit x tends to zero, ये लगा देते हैं। पहले देखिए ये जो बन रहा है, ये जो सीरीज है, इसको हम कहते हैं जैसे ऐसे a plus a square plus a cube plus a की पावर एन, इस तरीके से सीरीज बनती थी। A by one minus r इसका सम होता था, आर क्या है, ए स्क्वायर बाय ए, यानी कि इसका जो कॉमन रेशियो है a square by a a, इसका भी देखिए a cube by a square करेंगे तो ये भी ए आएगा। तो a by one minus r इसका क्या होता था, समेशन ऑफ इनफाइनाइट सीरीज। तो इसका सम क्या हो जाएगा, इसका सम हो जाएगा ए, ए तो इसमें खैर वन ही है, by one minus r, one minus r, I r क्या है, one by x square, one by x square whole square, यानी कि इनको डिवाइड करेंगे तो one by one plus x square आएगा। देखिए पहले ये सॉल्व कर लेता हूं फिर आपको यहां ले जाता हूं। अभी हम केवल ये वाला पोर्शन कर रहे हैं। तो क्या बना जी, डिनोमिनेटर पहले कर रहा हूं मैं, one minus one by one plus x square, वन प्लस एक्स स्क्वायर इससे मल्टीप्लाई करिए, ये इससे मल्टीप्लाई करिए, नीचे वन प्लस एक्स स्क्वायर लिख दीजिए। ये कैंसिल हो गया है ना, ये नीचे है, ध्यान रखिएगा। तो जब ये ऊपर जाएगा, जब ये ऊपर जाएगा तो वन प्लस एक्स स्क्वायर ऊपर बनेगा, नीचे क्या है आपका एक्स स्क्वायर है, ये आपका एक्स स्क्वायर यहां पर है। Limit x tends to zero, ये कर दीजिए कैंसिल। अब लिमिट लगा दीजिए एक्स टेंड्स टू जीरो, ये कितना आएगा, यहां जीरो लगाएंगे तो वन प्लस जीरो वन आ गया। मैंने कहा था ये दोनों अगर बराबर आते हैं, ये बराबर आ गया, ये जीरो के बराबर अभी मैंने बताया, और ये वन के बराबर, तो वन और जीरो तो बराबर नहीं है। इसका मतलब जो लिमिट है इस फंक्शन की, वो फंक्शन की वैल्यू उस पॉइंट पे अगर बराबर नहीं आती है तो आप क्लियरली कह सकते हैं कि फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है। ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का क्वेश्चन नंबर सेवन अगर आप देखेंगे तो आपको इसका सोल्यूशन मिल जाएगा। ये मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं, लेकिन फिर भी इसके बारे में थोड़ी बहुत बात तो करेंगे, क्योंकि हो सकता है कई लोग MCQ जिन्होंने नहीं देखा हो या नहीं देखना चाहते हो, सीधा वो इस वीडियो पे या इस डिस्कशन पे आए हैं, ये इन्होंने नहीं देखा हो तो उनके लिए मैं थोड़ा सा ब्रीफ कर देता हूँ। पहले आपको पता होना चाहिए कि log x जो होता है, जैसे आपने कहा y बराबर log x, तो इसका मतलब यही होता है कि यहाँ बेस e है तो e की पावर y बराबर x, इसकी पावर ये बराबर x, तो ये log कुछ अलग नहीं है, ये है यही फंक्शन, एक्सपोनेंशियल फंक्शन का ही एक फॉर्म है। लेकिन इसमें क्या है कि जब आप x में जीरो से लेकर वन तक जाते हैं तब ये y negative आ रहा है। देखिए y axis पे क्या है, नेगेटिव, तो जीरो से वन पर आप y negative मिलता है आपको। तो अगर आप ये log x करेंगे, log, तो आपको नेगेटिव कहां मिल रहा है ये log x, zero से वन के बीच में, तो जीरो नहीं नहीं x zero और वन के बीच में, ठीक। लेकिन आप वन से आगे गए, वन से इनफाइनाइट तक गए, यानी कि x greater than equal to one गए, तो ये पॉजिटिव मिल रहा है, ये पॉजिटिव है। देखिए आप, ये सारी पॉजिटिव y पे इसकी इमेज है, तो आप क्या कहेंगे कि x greater than equal one पे ये log x मिलेगा। अब यहां पर आपको f dash कहा गया है। हमने जो पिछला डिस्कशन किया है log x का, उसमें हमने दोनों चीजें की हैं। क्या क्या किया है, हमने differentiability भी चेक की थी और उसके पहले कॉन्टिन्यूटी भी चेक की थी। यहां पर इन्होंने कहा है f dash. F dash का मतलब होता है डिफरेंशिएशन, यानी differentiability. तो हम लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव निकाल लेते हैं, राइट हैंड डेरिवेटिव निकाल लेते हैं। x बराबर वन पे करना है क्योंकि ये सब आपको वन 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 दिख रहा है और वन ही इसका पॉइंट है जहां पर ये ट्रांजिशन हो रहा है। तो आप क्या करेंगे डेरिवेटिव के लिए, क्या करेंगे, थोड़ा सा सिंप्लीफाई हमेशा बना लीजिए। आप देखिए limit x tends to c, c यहां पर वन है, F x minus f c by x minus c. F x क्या है वो तो मैं आपको बताऊंगा, पहले ये यूज करेंगे फिर ये यूज करेंगे, मतलब लेफ्ट हैंड और राइट हैंड पे अलग अलग यूज करेंगे। एफ सी क्या है जी, एफ वन, एफ वन कहाँ, ये इक्वालिटी की वैल्यू यहां है तो लॉग एक्स पे लगा दीजिए। एफ वन क्या होगा, लॉग वन, और लॉग वन क्या होता है, ये होता है जीरो, है ना। यहां पर भी रख के देख लीजिए आप, तो ये जीरो आता है। लॉग वन जो होती है वो वैल्यू आपकी जीरो होती है। तो यहां पर हम ये एफ एक्स तो एफ एक्स रखेंगे, यहां पर जीरो, यहां पर एक्स और ये माइनस सी, सी क्या है वन है ना, तो माइनस वन। तो फाइनल क्या बनता है आपका simplified version, f x by ये जीरो हट जाएगा, एक्स माइनस वन। तो यहां पर क्या एफ एक्स यूज करने वाले हैं हम, क्योंकि हम limit x tends to one minus यानी इधर की तरफ आ रहे हैं, तो आप क्या करेंगे, कौन सा फंक्शन यूज करेंगे, minus log x, minus log x. यहां पर तो लॉग वन आएगा, वो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, तो इसको लिखने की जरूरत नहीं, ये अब मैं नहीं लिख रहा हूं क्योंकि यहीं इसको सिंप्लीफाई कर दिया है। Divided by x minus one, तो एक्स माइनस वन लिख देते हैं। यहां पर भी यही कर रहे हैं, limit x tends to one plus, और यहां पर होगा plus log x divided by x minus one. यहां पर हम रखेंगे x को वन माइनस एच, यहां रखेंगे x को वन प्लस एच। जैसे हम x को तब्दील करेंगे लिमिट चेंज हो जाएगी, लिमिट हो जाएगी h tends to zero, यहां भी हो जाएगी limit h tends to zero. अब यहां पर x की जगह वन माइनस एच रख दीजिए, तो minus log one minus h by ये x क्या है वन, इसमें देख लेते हैं x की जगह वन माइनस एच रखेंगे तो माइनस वन माइनस एच आ गया। यहां पर क्या है आपका, x की जगह वन प्लस एच रख दीजिए तो लॉग वन प्लस एच, और यहां पर होगा x minus one, तो one plus h minus one, क्या बना जी, बाय एच बना। ध्यान रखिएगा कि log one plus x by x limit x tends to zero ये वन होता है, ये हम पहले से करते चले आ रहे हैं। तो क्योंकि यहाँ log minus H है और ये भी माइनस एच है, तो इस माइनस को अगर यहाँ कर दें हम और limit h tends to zero इस पर लगाएं तो यही फॉर्मूला लग जाएगा, ये वन आ जाएगा, माइनस आ गया है ही। यहाँ पर ये log one plus x by x तो डायरेक्ट बन रहा है वन, तो यहाँ नेगेटिव वन बना, यहाँ पर वन बना, तो नेगेटिव वन और वन, तो एफ एफ डैश। देखिए अब इसमें इन्होंने कहा है कि आपको वैल्यूज बतानी है कौन कौन सी आ रही है, है ना। तो जब वन प्लस पे गए, यही तो है वन प्लस, तो आपका क्या आया वन, तो एफ वन प्लस पे ये वन आ गया, यही चीज पूछी गई थी, है ना। और अब माइनस वन और वन तो डिफरेंशिएबल तो आ नहीं रहा है, लेकिन एफ डैश, अगर आप एफ डैश वन लगाएंगे, लॉग एक्स का ध्यान रखिएगा, इसमें एक कॉन्सेप्ट हमने केवल L H D R H D का रखा है, लेकिन इसके आंसर में अगर केवल एक चीज दी गई हो, एक ऑप्शन दिया गया है, तो आप क्या कहेंगे एफ डैश वन प्लस ये वाला, है ना।
एफ डैश वन प्लस अगर ये दिया है तो वन आ रहा है। बाकी एफ डैश वन हम देख रहे हैं कि अगर हम इसका डिफ्रेंसिएशन निकाल रहे हैं तो या तो माइनस वन आ रहा है या वन आ रहा है, तो माइनस वन और वन भी सही हो सकते हैं, ये भी सही हो सकते हैं। बट चूंकि हमारे पास ऑप्शन केवल यही वाला है, यहाँ एफ डैश पे भी माइनस वन भी आया है और वन प्लस पे ये वन भी आया है, तो अगर आप चाहें तो इन दोनों को ही टिक कर सकते हैं। ठीक है, ध्यान रहेगा। लेकिन मेरे हिसाब से तो अगर ये वन प्लस स्पेसिफिकली दिया हुआ है तो हमको केवल वन लिखना चाहिए। मल्टीपल ऑप्शंस अगर आपके पास सही है तो फिर आप एफ वन को माइनस वन कह सकते हैं, क्योंकि हमारी ये वैल्यू भी आई है, ये दो वैल्यू आई है, माइनस वन और वन, तो इन दोनों को आप आ, कर सकते हैं इसमें ना। ठीक है, क्योंकि देखिए ये एफ डैश वन ये एफ डैश वन एक ही बात तो है, तो आप इसको चूज करेंगे तो इसको क्यों छोड़ देंगे। ठीक। अच्छा, ये जो क्वेश्चन है ना, बारहवां क्वेश्चन, इसकी चर्चा ये क्योंकि बहुत लंबा क्वेश्चन है ये, और मैंने इसको इसमें ये सारा आपको बताया है कि हम कैसे यहाँ पर आए थे। एक्सरसाइज टेन पॉइंट टू पे जाइए, क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, वहां पर आपको ये पंद्रह मिनट करीब मैंने इसको डिस्कशन किया हुआ है। आपको आई जो इन्फॉर्मेशन है वहां पर मैं पूरी प्लेलिस्ट डाल दूंगा, लिस्ट, तो आप वो कर सकते हैं। ठीक है साहब, जो अपने आप करना चाहते हैं एक बार और यहाँ पर मैं रेफर कर देता हूँ ताकि आपको कोई परेशानी ना हो अगर खुद करना चाहते हैं अभी तो। एफ एक्स बराबर वन बाय मॉडुलस एक्स यदि modulus x greater than equal to one हो, और a x square plus b यदि modulus x less than one हो। ये बताया गया है कि ये कॉन्टिन्यूअस भी है, डिफरेंशिएबल भी है, ओके। और फिर आपको ए और बी की वैल्यू निकालनी है। तो आपको याद होगा मैंने आपको जो समझाया था कि अगर आपका ये modulus x less than one है, इसका मतलब यह x less than one है, minus x less than one है, तो x less than one, इससे क्या मिला था आपको, x greater than minus one है, है ना। तो लेस देन वन माइनस मतलब इससे क्या मिलता है आपको कि भाई या तो आप वन से छोटे हैं या माइनस वन से बड़े हैं। तो यहां पर आप अगर ये जीरो पे आ जाएं, इसको माइनस वन लिख दें या वन लिख दें, तो वन और माइनस वन के बीच में, वन और माइनस वन के बीच में ये आपको बताया जा रहा है a x square plus b. और अगर modulus x greater than equal to one है, इसका मतलब क्या है कि आप less than equal to minus one के बारे में बात कर रहे हैं, मतलब इस जगह के बारे में बात कर रहे हैं। ओके, क्लियर, यहां तक क्लियर है? ये मैं ऑलरेडी चर्चा कर चुका हूं इसलिए मैं शॉर्ट में बता रहा हूं इसको। लेकिन अब हम क्या करेंगे कि इसकी कॉन्टिन्यूटी और differentiability दोनों चेक करेंगे। तो पहले मैं कॉन्टिन्यूटी बनाऊंगा, फिर फिर differentiability बनाऊंगा, राइट।
तो ध्यान रखिएगा कि अगर x less than equal to minus one है तो यहां पर क्या बनेगा, क्योंकि ये दोनों देखिए ये मॉडुलस x यहां पर भी है, मॉडुलस x यहां पर भी है, ओके। तो आपके पास ऑप्शन क्या बचता है कि या तो आप माइनस वन और जीरो के बीच में रहे, और अगर माइनस वन और जीरो के बीच में है तो या तो आप माइनस वन के नीचे जाएंगे या वन के ऊपर जाएंगे। इसका मतलब ये है कि भाई आप ये इसका इसको भी समझ लीजिए, modulus x greater than equal to का वन का मतलब ये है कि या x greater than equal to one हो या minus x greater than equal to one हो। Minus x greater than equal to one, ये जो दूसरा वाला है इसमें दोनों साइड मल्टीप्लाई करेंगे माइनस से तो ये साइन चेंज हो जाएगा जी, है ना। तो x less than equal to one और x greater than equal to one, ये सॉरी ये माइनस यहां पर आएगा, तो x less than equal to minus one मतलब माइनस वन से कम और वन से ज्यादा, तो वन से ऊपर तो वन बाय एक्स मिलेगा आपको और माइनस वन से नीचे माइनस वन बाय एक्स मिलेगा। तो माइनस, क्योंकि हम चेक करना चाहते हैं इसको किसी एक पॉइंट पे, किसी ना किसी एक पॉइंट पे तो चेक करेंगे, या वन पे करेंगे या माइनस वन पे करेंगे, है ना। तो वन के ऊपर ये वन बाय एक्स मिलेगा। फिर से बता देता हूं, ये जो पहला वाला है ये इसको मैं अभी प्रॉपर लिखूंगा, ठीक है। वन बाय ये वन बाय एक्स बनेगा अगर एक्स आपका greater than equal to greater than one हो, ये माइनस वन बाय एक्स बनेगा अगर x less than equal to minus one हो। ये क्लियर हो गया ना कैसे बनाया मैंने। A x square plus b जो बन रहा है वो आपका सीधा x, क्योंकि इसका मतलब ये होता है कि आप माइनस वन और वन के बीच में है, इक्वालिटी तो यहां ले लिया हमने, तो a x square plus b, तो ये पूरा फंक्शन बना है। इस फंक्शन से हम आगे बढ़ेंगे, तो ये जो फंक्शन आया है ना इसमें आप वन बाय एक्स भी जोड़ लीजिए अगर x greater than equal to आपका वन हो, ये हम यूज करेंगे। तो मैं left hand derivative, right hand derivative और लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट के हिसाब से कोशिश करता हूं कि ये हमारे पास कुछ एक्सप्रेशन बन जाए। तो अब आप आते हैं लिमिट x बराबर वन पे चेक कर रहे हैं, limit x x tends to one minus कर दीजिए यहाँ पे, limit x tends to one plus कर दीजिए। मैंने बताया था वन माइनस में क्या होगा, अगर आप वन वन के पीछे जा रहे हैं तो आपका वन के पीछे का मतलब क्या हो गया, वन के पीछे का मतलब ये हो गया कि आप इधर की बात कर रहे हैं, है ना। तो आप कौन सा फंक्शन यूज करेंगे, a x square plus b. X less than equal to तो माइनस वन है, वन बाय एक्स क्या होगा, x greater than equal to one पे, तो अगर वन के नीचे जा रहे हैं तो ये यूज करेंगे, वन के ऊपर क्या होगा, ये देखिए वन बाय वन के ऊपर वन बाय एक्स यूज करेंगे, यही तो बताया गया, वन बाय एक्स यूज करेंगे, है ना। आ, उसके बाद हम लिमिट इसमें लगा देते हैं, क्योंकि मुझे जहां तक समझ में आ रहा है अगर मैं कोई भी लिमिट लगाता हूं तो मुझे कुछ प्रॉब्लम नहीं होगी। हमेशा ध्यान रखिएगा डिवाइडेड डिवीजन बाय जो जीरो होता है वो मसले वो असली मसला क्रिएट करता है, पर यहां पर तो कोई दिक्कत ही नहीं है। अगर मैं x tends to one लगाता हूं यहां पर तो ए प्लस बी आएगा, यहां पर x tends to one लगाता हूं तो वन बाय वन आएगा, तो ये वन आ गया और दोनों बराबर है क्योंकि इन्होंने कहा है कॉन्टिन्यूअस है।
तो a plus B बराबर वन, ये आपकी पहली इक्वेशन आ गई, a plus B बराबर वन। ठीक है जी। दूसरी इक्वेशन हम लाएंगे differentiability से। तो डिफरेंशिएबिलिटी ये मैं सब क्लियर कर रहा हूं, जगह की किल्लत है अपने पास। तो a plus B बराबर वन तो आ गया। अब हम differentiability पे जा रहे हैं, तो differentiability भी हम x बराबर वन पे चेक कर लेते हैं। इसमें यूज करेंगे f x minus f c, c क्या है वन है, f one by x minus c यानी कि one minus x minus c, sorry x minus c मतलब ये वन। अब एफ वन क्या है, मैंने आपको बताया था इक्वालिटी पे क्या है एफ वन, याद है आपको, वन बाय एक्स, वन पे ये ये x less than equal to minus one है, ये x greater than equal to one पे आपका वन बाय एक्स था। तो एफ वन क्या होगा, वन बाय वन यानी कि वन। तो यहां पर आप यूज करेंगे f x minus one divided by x minus one. चलिए साहब, अब आप लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव पे आ जाइए, राइट हैंड डेरिवेटिव पे आ जाइए। ओके, तो x बराबर वन पे चेक कर रहे हैं। अब आप आपको बताया मैंने आपको कि अगर आप वन के इधर गए तो कौन सा यूज करना, a x square plus b. तो इस जगह पे आप a x square plus b use करेंगे, माइनस वन है ये, divided by x minus one हो गया ये। ओके, और ये आपका आ रहा है limit x tends to one minus पे, ये आएगा limit x tends to one plus पे। अब वन प्लस पे गए तो आपको वन बाय एक्स यूज करना है एफ एक्स की जगह, इस जगह पे, तो one by x minus one by x minus one. अब इसको थोड़ा सा रिजॉल्व करके हम इसको इक्वेट कर देंगे। ठीक, इसको रिजॉल्व रिजॉल्व करने का क्या तरीका है, a x square plus b minus one. आपके पास क्या है यहाँ पर b minus, ये अगर इसको देखिए तो b minus one अगर इसको करेंगे तो a यहां जाएगा, b minus one यानी कि माइनस ए बनेगा, b minus one minus a बनेगा। ओके, नहीं b minus one, a plus b बराबर वन है ना, तो अगर b minus one करेंगे तो माइनस ए ही बनेगा, बिल्कुल ठीक है, माइनस ए बन, बनने वाला है। तो b minus one already है ही अपने पास, तो ये बनेगा a x square minus a by x minus one, यानी a common ले लीजिए तो x square minus one by x minus one, यानी a into x minus one into x plus one by x minus one, ये दोनों कैंसिल कर दीजिए, a into x plus one आ गया आपका। इसमें लगा दीजिए limit x tends to one, यहाँ पर limit x tends to one लगा रहे हैं तो ये बनेगा ए वन प्लस वन यानी कि टू ए, तो ये left hand derivative two a बन गया। यहाँ पर आ जाइए, ऊपर वाला देखिए पर क्या बनेगा, one by x minus one बनेगा, ये one minus x by x, और ये बनेगा one minus x by x into x minus one. अब ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे लेकिन नेगेटिव बाकी रहेगा क्योंकि ये वन माइनस एक्स है, ये एक्स माइनस वन है, तो ये माइनस और ये एक्स एक्स बनेगा माइनस एक्स। ओके, x x जो है वो वो आपका आ, क्योंकि ये दोनों कैंसिल तो हो गए, लेकिन x आपका माइनस वन बाय एक्स नीचे आ गया। अब limit x tends to one लगा दीजिए इसमें, यहाँ कोई दिक्कत तो आ नहीं रही, जीरो बाय जीरो फॉर्म तो बन नहीं रहा है, तो वन बाय ये बस बेसिकली वन लगाएंगे तो माइनस वन आएगा। तो ये दोनों को इक्वेट कर दीजिए आप, टू ए बराबर माइनस वन, क्योंकि left hand derivative right hand derivative बराबर है, क्योंकि ये फंक्शन डिफरेंशिएबल है, तो ए बराबर आ गया माइनस हाफ, इसमें रख दीजिए इसको ए प्लस बी बराबर वन में, तो ए की जगह माइनस हाफ है प्लस बी बराबर वन, बी आपका हो जाएगा one plus one by two यानी कि थ्री बाई टू, तो बी आ गया आपका थ्री बाई टू। देखिए कौन सा ऑप्शन है, a one by two b three by two, ये ओ a a minus one by two, अच्छा ये ये वाला ऑप्शन सही हो गया जी। अगला जो है इसमें फंक्शन एफ एक्स दिया हुआ है, एक्स माइनस ये है ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन। अब इसे बताना है कॉन्टिन्यूस है कि नहीं है। अब क्योंकि मैं आपको जो बहुत ज़्यादा टाइम लेते हैं क्वेश्चन जिनको हमने बहुत अच्छे से डिस्कस किया है, उसके लिए मैं आपको रेफरेंस देता हूं, क्योंकि वो ऑलरेडी हम कर चुके हैं। बार बार you know there is no point in reinventing the wheel, बार बार एक चीज़ को डिस्कशन करने का कोई फायदा नहीं है। ये थोड़ा क्वेश्चन इस तरीके का है जिसको हम अभी सॉल्व कर सकते हैं, इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, इसलिए बता रहा हूँ, अदरवाइज ये क्वेश्चन भी हम ऑलरेडी कर चुके हैं। ध्यान रखिएगा कि जो ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन होता है वो क्या होता है। ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन का मतलब, जैसे मैंने ये कहा कि आपके पास ये है, यहां कोई आपका ये n है और ये n minus one है। n n minus one इसलिए कर रहा हूं कि यहां पर n integer है। जैसे अगर मैं एक लाइन बनाऊं और यहां कहूं थ्री है या टू है, ठीक है, तो जब भी मैं यहां पर इस ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन को खोलूंगा खोलूंगा और वैल्यू n minus one और n के बीच में है, तो हमेशा ये आपके लोअर पे जाएगा। किस पे जाएगा? हमेशा ये n minus one लेगा अगर कोई भी वैल्यू इसके बीच में हो तो, ठीक है। इसका मतलब अगर मैं इस फंक्शन को कहूं, मेरा फंक्शन है x minus modulus, ये सॉरी ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन है x, तो ये बनेगा अगर मैं इन दोनों के बीच में हूं, टू और थ्री के बीच में हूं, मान के चलिए आप टू और थ्री के बीच में हैं, मतलब मैं इसको जनरलाइज कर रहा हूं n के n के साथ। अगर आप इसके बीच में हैं, n minus one n के बीच में है कहीं, तो यहां पर आपको ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन जो होगा ये वाला, ये आपका n minus one देगा, तो ये क्या बनेगा x minus n minus one. हमेशा जो भी वैल्यू होगी, जैसे टू पॉइंट टू होगा ना, तो वो टू ही आएगा इसका उत्तर। ये क्लियर हो गया। लेकिन यदि आप n और n plus one के बीच में इस जगह पे हैं, मतलब थ्री और फोर के बीच में है, तो थ्री और फोर के बीच में क्या आएगा आपका, अगर कोई भी वैल्यू अगर, अगर आप लेते हैं तो आपका थ्री थ्री और फोर के बीच में क्या आएगा, थ्री आएगा ना। अगर आप एन और एन प्लस वन के बीच में तो क्या आएगा, एन आएगा, क्योंकि मैंने हमेशा कहा ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन हमेशा लोअर इंटीजर लेता है, ये वाला, ठीक। तो अगर मैं x n और n plus one के बीच में हूं, इसको इंक्लूड नहीं करते हम, ध्यान रखिए ये वाला इंक्लूड नहीं होता है, इसमें x minus N बनेगा। अगर हम बिल्कुल यहीं पे हैं, अगर n पे है तो x बराबर n पे है तो क्या होगा, ये आपका इसको देखेंगे ये x भी n हो जाएगा, है ना। और ये जो मॉडुलस, ये जो अगर आप थ्री ले रहे हैं तो थ्री बनेगा, टू ले रहे हैं तो टू बनेगा, फोर ले रहे हैं तो फोर बनेगा, क्योंकि आप तो इंटीजर ही की इंटीजर का ही ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन निकाल रहे हैं। तो एन माइनस एन यानी कि जीरो, जो भी वैल्यू होगी, जो भी यहाँ पर होगी, जैसे x minus something करते हैं तो वो x ही आएगा ये वाला, क्योंकि ये इंटीजर है। तो यहां तक तो आपका क्लियर हो गया, x minus n minus x minus, अब बेसिकली बना क्या ये मैं बता देता हूँ इसको शॉर्ट करके। ये आपका अगर आप लेफ्ट हैंड लिमिट लेंगे, हम x बराबर n पे चेक कर रहे हैं, तो लेफ्ट हैंड लिमिट लेंगे तो आपका ये क्या बन रहा है, x minus n plus one, और राइट हैंड लिमिट लेंगे तो आपका क्या बन रहा है, ये ये x minus N बन रहा है, ठीक। अब x minus n plus one और x minus N, क्या ये दोनों बराबर दिख रहे हैं आपको? ये दोनों तो बराबर दिख रहे हैं, लेकिन यहां पर तो एक एडिशन वन है, इसका मतलब ये है कि left hand limit right hand limit बराबर नहीं हो रही है, तो फंक्शन कॉन्टिन्यूअस तो है नहीं। जब कॉन्टिन्यूअस नहीं है तो आप आगे तो बात ही नहीं कर सकते, डिफरेंशिएबल की बात ही नहीं कर सकते, है ना। लेकिन कॉन्टिन्यूअस कहां पर है, नहीं है ये ये अगर आपके इंटीजर पॉइंट्स हैं, राइट, किसी एन पॉइंट पे तो कॉन्टिन्यूअस नहीं मिलेगा आपको ये। लेकिन अगर आपका कोई टू पॉइंट थ्री है, टू पॉइंट फोर है, टू पॉइंट सिक्स है, इंटीजर पे नहीं मिलेगा ये, लेकिन अगर नॉन इंटीजर है तो आपको ये कॉन्टिन्यूअस मिलेगा। नॉन नॉन इंटीजर का मतलब क्या है कि आप उस, अगर आप देखिए, अगर मैं टू टू पॉइंट टू में से टू हटाऊंगा, है ना, इसके लिए एग्जांपल मैंने प्रॉपर दिया हुआ है, अगर आप देखें कि यहां पर आप कोई भी वैल्यू निकाल के देख लीजिए, इस जगह पे करके देख लीजिए, तो x minus x bar, x bar क्या होता है, देखिए टू, और ये अगर मैं टू पॉइंट टू का निकालता हूं तो क्या आता है मेरा, टू माइनस, ये हमेशा टू देगा आपको, जीरो हो गया, है ना। इसी तरीके से अगर आप three minus three point six करते हैं तो आपको क्या देगा ये, इसका थ्री माइनस थ्री जीरो, ये जीरो देगा, इंटीजर पे देगा। तो इंटीजर पे आपको ये कॉन्टिन्यूअस नहीं मिलेगा क्योंकि यहां पर इसका ट्रांजिशन हो रहा है, बाकी जगह पे ये आपको क्या मिलेगा, कॉन्टिन्यूअस मिलेगा। तो इसका उत्तर क्या है, ये जो फंक्शन है ये इंटीजर पे कॉन्टिन्यूअस नहीं है, लेकिन नॉन इंटीजर पे ये कॉन्टिन्यूअस है। तो given function is not continuous at integer, but बाकी जगह पे ये कॉन्टिन्यूअस आपको मिलेगा। ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन का हमने ग्राफ भी बनाया अगर आपको याद हो तो।
चलिए साहब ये बात हो गई, अब हम ये क्वेश्चंस लेंगे अगली बार। ध्यान रखिएगा साइन का और कॉस का वो आखिर में बताऊंगा मैं, क्योंकि उसमें थोड़ा टाइम लगेगा इसीलिए।